गुड इवनिंग एवरीवन, मैं अजय परिहार आपका KV CLASSES SARDULGARH के यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। हमारा जो करंट अफेयर का सेशन चल रहा था, जिसमें हमने मई और जून महीने के एमसीक्यूज़ को कंप्लीट कर लिया था, अब हमारा जो सेशन रहेगा वो रहेगा जुलाई महीने का। ठीक है, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा कि जो जुलाई महीने के जो हमारे करंट अफेयर हैं उनके एमसीक्यू को हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, अगर आपको पीडीएफ वगैरह चाहिए इस चीज़ की तो आप Telegram Channel है हमारा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस भी देखने को मिल सके। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रे-, प्रेस करिएगा ताकि इनका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। ठीक है, हमारा आज का जो पहला क्वेश्चन है दोस्तों वो है, पीएनबी घोटाले के अभियुक्त मेहुल चौकसी किस देश से फरार होने के पश्चात डोमिनिका में गिरफ्तार हुए हैं? तो जो पीएनबी घोटाला हुआ था उसके जो अभियुक्त थे मेहुल चौकसी, वो फरार हुए थे। किस देश से फरार हुए थे जिसके बाद उन्हें डोमिनिका में गिरफ्तार किया गया? तो इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा option C Antigua, option C Antigua. ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है, 8 मई 2021 को किस देश की मेजबानी में भारत यूरोपीय संघ की 16वीं शिखर बैठक हाइब्रिड तरीके से संपन्न हुई है? तो ये 16वीं, अ, जो शिखर बैठक है, पहला क्वेश्चन तो हमारा यही बनता है कि कब हुई थी ये, तो ये हुई थी 8 मई को। कब हुई थी? 8 मई को हुई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है कितने नंबर की है ये, तो ये है 16वें नंबर की। ठीक है, और ये कहाँ हुई थी? तो कहाँ हुई है दोस्तों? ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर है, पुर्तगाल के अंदर हुई थी। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के 76वें स्तर के अध्यक्ष निर्वाचित अब्दुल्ला शाहिद किस देश के हैं? तो किस देश के हैं दोस्तों अब्दुल्ला शाहिद? इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा मालदीव। ऑप्शन सी मालदीव इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन हमारा है, मंगल ग्रह पर अपना रोवर उतारने वाला चीन कौन से नंबर का देश बन गया है दोस्तों? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, दूसरे नंबर का देश बन गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है, 11 दिन के भीषण युद्ध के बाद इजराइल और फिलिस्तीन के बीच 20 मई को किसकी मध्यस्थता के, अ, युद्ध को विराम मिला है? तो विराम किन, किसकी मध्यस्थता से मिला है दोस्तों? इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा मिस्र। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से किस देश ने परिवार नियोजन की नीति में परिवर्तन करते हुए अपने देश के नागरिकों को तीसरा बच्चा पैदा करने की अनुमति प्रदान करी है? तो ये कौन से देश के ने अपना जो कानून बदला है दोस्तों? इसका जो सही आंसर आपका है वो है ऑप्शन सी चाइना। चीन ने ये हाल फिलहाल में ही अपने देश के लोगों को देखते हुए कानून में हेरफेर बदलाव किया है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, आरबीआई का लेखा वर्ष, आरबीआई का नया लेखा वर्ष है वो कब से है दोस्तों? इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा ऑप्शन सी एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है, 2020-21 के नौ महीने में आरबीआई ने सरकार को कितना लाभांश हस्तांतरित किया है? तो कितना लाभांश हस्तांतरित किया है दोस्तों? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी 99,122 करोड़, ठीक है, 99,122 करोड़ जो पैसा है, रुपए है, वो हस्तांतरित किया है। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से किस बैंक में राजनीतिक विनिवेश के लिए सरकार ने मंजूरी प्रदान करी है? तो किस देश ने प्रदान करी है दोस्तों, मतलब किस बैंक को ये जो मंजूरी है वो प्रदान करी गई है? इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा I B D I, I D B I, I D B I, ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर था। प्रसार भारती ने निम्न में से किसका इंटरनेशनल चैनल शुरू करने की योजना बनाई है? प्रसार भारती ने किसका इंटरनेशनल चैनल शुरू करने की योजना बनाई है? तो इसका जो सही आंसर आपका है वो है ऑप्शन बी दूरदर्शन, दूरदर्शन, ठीक है, इसको इंटरनेशनली प्रसारित किया जाएगा। वर्तमान में किस, वर्तमान में देश के छह राज्यों में विधानमंडलीय जो वर्तमान में देश के छह राज्यों में विधानमंडल द्विसदनीय है, मतलब दो सदन है उसमें है। तो निम्न में से कौन सा विकल्प इसमें शामिल नहीं है? तो निम्न में से कौन सा विकल्प इसमें शामिल नहीं है? इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल और राजस्थान। यहाँ पे सिर्फ सिंगल सदन है, मतलब एक ही सदन है, बाकी जगह दो सदन है। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से किस राज्य में विधान परिषद के गठन का प्रस्ताव केंद्र के पास लंबित है? मतलब किस राज्य के गठन का प्रस्ताव हम बात कर रहे हैं, तो केंद्र के पास जो लंबित है, तो इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा दोस्तों ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, तेरह मई दो सॉरी मई 2021 के पहले सप्ताह में भारत का किस देश के साथ शिखर वार्ता वर्चुअली संपन्न हुआ था? तो किस देश के साथ जो भारत ने वार्ता करी थी, मतलब एक बैठक हुई थी जो कि वर्चुअली संपन्न हुई है, वर्चुअली मतलब कि ऑनलाइन हम कह सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ब्रिटेन। ऑप्शन बी ब्रिटेन इसका बिल्कुल सही आंसर है। मई 2021 को भारत ब्रिटेन के बीच हुए वर्चुअली शिखर सम्मेलन में विप-, विपक्षीय व्यापार को कब तक दोगुना से अधिक करने का लक्ष्य रखा गया है? तो कब तक का लक्ष्य रखा गया है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी 2030 तक इसको डबल करने का लक्ष्य रखा गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है, भारत के किस पड़ोसी देश के संसद को भंग कर वहां के राष्ट्रपति ने 2021 के चुनाव कराने का निर्देश दिया? दोस्तों तो इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा option C Nepal. Option C Nepal इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन हमारा है, मई 2021 में जारी सीएसओ के अंतिम अनुमान के मुताबिक 2020-21 के भारत का जीडीपी वृद्धि दर कितना रहने का अनुमान व्यक्त किया गया है? तो कितना रहने का अनुमान व्यक्त व्यक्त किया गया था? इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा ऑप्शन ए सात पॉइंट माइनस सात पॉइंट तीन परसेंट, माइनस सात पॉइंट तीन परसेंट इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, 17 मई 2021 में जारी जनगणना के आंकड़ों के मुताबिक चीन में 60 वर्ष से ऊपर लोगों के संख्या कितनी है? तो चाइना के अंदर 60 वर्ष से ऊपर के लोगों की गिनती कितनी है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी 26 करोड़। 26 करोड़ इसका सही आंसर है। मई 2021 में जारी सीएसओ के अंतिम अनुमान के मुताबिक निम्न में से किस क्षेत्र ने 2020-21 के चारों तिमाहियों का धनात्मक वृद्धि प्राप्त करी थी? तो किस क्षेत्र ने प्राप्त करी थी? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए कृषि ने। जो कृषि है उसने वृद्धि प्राप्त करी थी, धनात्मक वृद्धि प्राप्त करी थी। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में आईडीबीआई बैंक के सर्वाधिक हिस्सेदारी किसके पास है? तो किसके पास है ये? इसका सही आंसर आपका है Option C, L I C, L I C के पास ये है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है 2020 में भारत से धन संप्रेषण का बह प्रभाव कितना था? तो बहा प्रभाव कितना था दोस्तों? इसको दो थोड़ा सा प्रोनाउंस पर करने में दिक्कत रहती है मुझे, हिंदी थोड़ा सा पढ़ने में, मतलब वो दिक्कत नहीं है कि हम प्रोनाउंस नहीं कर सकते, लेकिन थोड़ा सा पढ़ने में हम कह सकते हैं। 2020 में जो भारत का धन संप्रेषण का प्रभाव था कितना था दोस्तों? इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा ऑप्शन बी, सात अरब। सात अरब इसका बिल्कुल सही आंसर है। 2020 के धन संप्रेषण का सर्वाधिक भाव प्रभाव किस देश से हुआ था? तो किस देश के साथ हुआ था दोस्तों ये? तो ये हुआ था आपका ऑप्शन ए अमेरिका के साथ हुआ था, ऑप्शन ए अमेरिका। 2020 में 2020 के दौरान विदेशों से धन संप्रेषण प्राप्त करने वाले शीर्ष चार देश कौन से हैं? तो इसका शीर्ष चार देश कौन से हैं दोस्तों? इसका जो सही आंसर आपका है वो है ऑप्शन बी। एक नंबर पे भारत है, दूसरे नंबर पर चाइना है, तीसरे नंबर पर मैक्सिको है, चौथे नंबर पर क्या है? फिलीपींस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, आरबीआई की 2020-21 की वार्षिक रिपोर्ट के मुताबिक 31 मार्च 2021 तक देश के पूंजीकृत बैंकों की कुल संख्या कितनी है? तो कुल संख्या कितनी है दोस्तों? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, दो हज़ार अट्ठावन। दो हज़ार अट्ठावन इसका सही आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है, नेशनल ऑटोमेट क्लियरिंग हाउस के सप्ताह के सभी दिन उपलब्ध रहने का प्रावधान कब से प्रभावी होगा? इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा ऑप्शन बी, एक अगस्त 2021 से होगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, स्ट्रेस रिजर्वेशन फ्रेमवर्क 2.0 के तहत ऋण लेने के लिए ऋण सीमा को 25 करोड़ रुपए तक बढ़ाकर कितना कर दिया गया? 25 करोड़ से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो इसका जो सही आंसर आपका है वो आएगा ऑप्शन सी, 50 करोड़ कर दिया गया, लगभग इसे दो गुना कर दिया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है, 4 जून 2021 को घोषित मौद्रिक नीति में आरबीआई ने 2021-22 में भारतीय जीडीपी विकास दर कितना अनुमानित किया था? तो इसका जो कितना अनुमानित मतलब जीडीपी की जो ग्रोथ रेट है वो कितनी अनुमानित करी गई है? इसका जो सही आंसर आपका आएगा वो आएगा ऑप्शन ए 9.5 परसेंट। नाइन पॉइंट फाइव परसेंट इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आरबीआई की 2020-21 की वार्षिक रिपोर्ट के मुताबिक 2020-21 में एक लाख से अधिक राशि के बैंक घोटाले में कितनी कमी आई है? तो इसकी जो कमी की दर है वो है दोस्तों ऑप्शन डी 25 परसेंट कमी आई है। अगला क्वेश्चन है हमारा, आज का आखिरी क्वेश्चन है, आरबीआई की तुलना में आरबीआई की 2021 की वार्षिक रिपोर्ट के मुताबिक सर्वाधिक मूल्य का कौन सा करेंसी नोट प्रचलन में है? तो कौन सा करेंसी नोट है जो प्रचलन में है दोस्तों? इसका जो सही आंसर आपका है वो है ऑप्शन सी 500, पाँच सौ रुपये का जो करेंसी का नोट है वो सबसे अधिक प्रचलन के अंदर है। तो आज के सेशन के लिए इतना ही दोस्तों। हमारी जो जून महीने की या मई महीने की जैसे हमने दो से तीन वीडियोस रखी हैं वैसे ही जुलाई महीने की रहेंगी। दो से तीन वीडियोस के अंदर हमें इसे कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे और बाद में जो आगे का जो सेशन रहेगा हमारा जुलाई के बाद अगस्त, सितंबर, देन अक्टूबर और नवंबर का जो रहेगा उन्हें भी हम जल्दी कंप्लीट कर लेंगे ताकि आपको आने वाले जो एग्ज़ाम्स हैं उनके लिए आसानी हो और आपको एक कंबाइंड वीडियोस, कंबाइंड डेटा एक जगह देखने को मिले। अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो विद आंसर की, देन आप Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप हमारे चैनल पे नए जुड़े हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।